जय श्री कृष्णा, राधे राधे दोस्तों। दोस्तों, सावन का महीना शिव जी को बहुत प्रिय है और सावन के महीने में आप शिव जी को अलग अलग तरीके से मना सकते हैं अलग अलग तरीके से उनको प्रसन्न करके मनोकामना पूरी कर सकते हैं। हमारे भोलेनाथ शिव शंकर इतने भोले हैं कि आपकी छोटे छोटे उपाय से भी वो बहुत जल्दी प्रसन्न होकर आपकी वो मनोकामना जो आप चाहते हैं वो पूरी करने का वरदान दे देते हैं। सावन के सोमवार में शिव जी को आप छोटा सा भी कोई एक उपाय करके प्रसन्न कर सकते हैं और भोलेनाथ बहुत जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं। खासकर सावन के महीने में भोलेनाथ की अति कृपा होती है अपने भक्तों पर। दोस्तों, आज की वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि सावन के सोमवार में आप दो लोटे जल से कैसे शिव जी को प्रसन्न कर सकते हैं, जिसे हम कहते हैं कावड़ जल। दोस्तों, कावड़ लाना हर किसी के बस की बात नहीं है, लेकिन शिव जी के भक्त ऐसे हैं कि वो उनके लिए पैदल चलकर कावड़ लेकर आते हैं और उससे लाकर जल अभिषेक करते हैं। अगर आप वो जल लाकर अभिषेक करने में समर्थ नहीं हैं, कोई बात नहीं, एक छोटा सा आसान सा उपाय है। इस उपाय को करके आप शिव जी को प्रसन्न कर सकते हैं और कावड़ जल चढ़ाने का भी आप पुण्य प्राप्त कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको बताती हूँ छोटा सा तरीका जिससे आप शिव जी को सावन के पूरे महीने कावड़ जल अर्पण कर सकते हैं। ये छोटा सा तरीका है, इस तरीके से आप शिव जी को कावड़ का जल चढ़ाइए और शिव भोलेनाथ को प्रसन्न करिए। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए, साथ ही वीडियो पसंद आ रही हो तो भोलेनाथ के लिए ओम नमः शिवाय ज़रूर लिख दीजिए। चलिए अब आपको बताते हैं कि सावन के महीने में आपको किस तरीके से शिव जी को प्रसन्न करना है दो लोटे जल से। आप सावन के महीने में हर रोज़ शिव मंदिर जाते हैं, ठीक है। अब आपको क्या करना है, आपको दो लोटे जल भरने हैं, उसमें थोड़ा-थोड़ा गंगा जल रोज डालना है। उसके बाद आपको दोनों हाथों पर वो लोटे रखने हैं, जो पानी के आपने लोटे लिए हैं वो दोनों अपने हाथ पर रखने हैं और आपको नंगे पैर बिना चप्पल पहने शिव जी के मंदिर जाना है। और रास्ते में आपको किसी से कोई बातचीत नहीं करनी है, आपको सिर्फ भोलेनाथ का नाम याद करना है। भोलेनाथ के नाम का जाप करते जाइए, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय या, या श्री शिवाय नमस्तुभ्याम, इस मंत्र का जाप करते हुए आपको मंदिर पहुंचना है। मंदिर जाने के बाद आपको दोनों लोटे से शिवलिंग पर एक साथ जल चढ़ाना है। दोनों लोटों से आपको शिव जी पर एक साथ जल चढ़ाना है और ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप आपको करते रहना है। बस आपको पूरे सावन ये एक छोटा सा उपाय करना है और आपको कावड़ का जल चढ़ाने के बराबर पुण्य प्राप्त होगा। आपके जितने भी पाप हैं वो सारे पाप आपके नष्ट हो जाएंगे। शिव जी आपसे प्रसन्न हो जाएंगे और आप जो भी मनोकामना लेकर वो जल अर्पण कर रहे हैं, जो भी आपकी समस्या है, वो सारी समस्याएं आपकी दूर हो जाती हैं। आपको भोलेनाथ के आगे अपनी मनोकामना ज़रूर बोलनी है। मनोकामना बोलकर हाथ जोड़कर आप अपने घर वापस आ जाइए और अगले दिन आपको फिर से यही क्रिया दोहरानी है। बस आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना, इतना आपको करना है और आप देखिए आपकी सारी मनोकामनाएं पूरी हो जाएंगी। दोस्तों ये उपाय आप करके देखिए और देखिए भोलेनाथ आपसे ज़रूर प्रसन्न होंगे। वीडियो पसंद आई हो दोस्तों तो भोलेनाथ के लिए ओम नमः शिवाय ज़रूर लिख दीजिए। धन्यवाद।